बॉलवर्ड इंडास्ट्री में आक्टर्स की जब पफड़ बॉड़ी लोग देखते हैं तो लोगों को लगता है कि जिम में पसीना बहाओ और बस बॉड़ी बनाओ लेकिन कम ही लोग जानते हैं कि एक्टर्ड लोग इस तरह की बॉड़ी बनाने और उसे मेंटेन करने के लिए स्टीरोइड लेते हैं अलाकि उससे कोई फर्क नहीं पड़ा, बॉडी होने के बावजूद अक्टर की फिल्में नहीं चली और वो अब फिर से कमबाक करने की कोशिश कर रहे हैं, ये अक्टर और कोई नहीं, बलकि इमरान खान है, इमरान खान ने कहा कि जिस वक्त हम इंडस्ट्री में डेब्यू क कर रहे थे, जब मैंने इनिशिली फिल्मे करनी शुरू की थी, तब रितिक रोशन की बॉडी को सबसे अच्छी बॉडी माना जाता था, और उनकी बॉडी से ही इंस्पायर होकर मैंने भी मसल गेन करने की कोशिश की, मैंने जिम किया, ट्रेनिंग की, स्टीरोइड लेने की बॉडी के मामले में, इसलिए अक्टर्स पर प्रेशर होता था, आते ही वो किस तरह की फिल्मे करें, अपने करियर को किस तरह से प्लान करें, ये सोचने के बजाए बॉडी बनाने में लग जाते थे, और मैंने भी वही किया, हाला कि उससे इमरान खान को कोई फर्क नहीं पड़ा, क्यूंकि फिल्में बॉडी से नहीं, अच्छी कहानी से चलती है, और ये इमरान खान को अब रियलाइज हुआ, हमारी इंडस्ट्री के कई लोगों को ये रियलाइज करनी की जरूत है, कि अच्छी बॉडी से फिल्में नहीं चलती है, अच्छी कहानिया हो, तो में चल पड़ती है,